कि सब्सक्राइब कीजिए मेरे एम डिटेक टेक्निकल गुरू जी को और सबसे पिले न्यूस पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाईए करें आज मैं बता हूंगा आपको कूलर की मोटर की सांफ केसे बदलते यह पूराना भूच और इसकी साफ्ट है अब देख सकते हैं इसके आंदर यह सफ्तल है और यह पूचल पहले up बदल्क को कैसे बदलते हैं यह चैन। है इसकी साहधा से आप निकाल सकते हो यह ठोक कर नीचे कुछ भी रखना रख सकते हो धिkę यह ख्राब भुष है वो रख सकते हो और ऐसा कैसा बुष हिआप इसा लगे गई इसके बाद में इंप Рे fact उसके बाद में जो इसका ढखका नहीं लगेगा नस maker अस अधरीका इसमें जो लताते हैं दो a Bailey कि मैं पताता हूँ क्यक्ण होज प्रों किसे लंए सकते हैं कि इसमें यहाँ पर नट लगें दो और यहां पर यह पर एनट लगे हो हमें रिपीट लगाना है कि इसकी सायता से जैसे कि यह जो रिपेट है यह इसे किसी ठुप जाएगे इसके अंदर कि सबसे पहले नीचे जो है नीचे की तरफ हम नीचे की तरफ इसको कुछ भी लगा देंगे सपोर्ट के लिए ताकि यह निकले ना और हटे कि यह जो है हमें इस प्रकास लगाना है कि यह कि लग जाएगी फिर हमें इसे ठोकना है यह नीचे रखके इस ठोकना पड़ेगा पिरान साफ्ट की मदद से सब्सक्राइब है अब इसे कि इसे हम सारे यह आप देख सकते हैं कि यह रिपीट लग चुकी है यह रिपीट हम इसे कि सारी रिपीट लगाना है हमें साफ्ट चेंज करने का तरीका में अगली वीडियों बताऊंगा और हमने साफ्ट चेंज कर ली है इसकी और आप मैं इसे फिटिंग करने जा रहा हूं फिटिंग करते हैं अब हमने इसकी स्टेटर लगा लिया है अब इसमें रोटर लगाएंगे पहले रोटर का जो बुच्छ है सोरी बुच्छ ठीक कर लो कि बाद हम रोटर लगाएंगे रोटर चला गिया बड़ी ऐसा निसे लेकिन इसमें वाइसर लगाना पड़ेगा हमको क्योंकि बुच्छ ज्यादा नीचे चला गिया कि यह अब प्रोपर तरीक से चल रहा है है कि यह अब इसमें लगा लिया है अब यूपा कड़कन बाइगा हमने चेक तो करी लिया था कि कैसे लाएगा अब इसमें यह ऐसे कैसे लगा देना है कि यह अब प्रोपर नीचे करके देख लें कि ज्यादा प्ले नहीं होना चाहिए और ज्यादा प्ले होगी तो फिर मोटर थोड़े सा चलने में दिक्कत देगी आसानी से यह ताड़ी जो है इसकी को लगा लें आप कि अग्याद रखें जो तो छेदें आमने सामने आना चीए है हमें इससे मदद मिलती है कि यह आप अगर आगे पीछे होते हैं या यह फाग उदर पीछे की तरफ हो जाता तो फिटिंग होने में थोड़ा दिक्कत देती है कि अब चला चला के देख लें कि टाइट नहीं होना चाहिए एक दम फिर्ग होना चाहिए कि अगर्म जदा होगी और जदा गर्म होगी तो जल जाएगी मैं आपको चालू करके दिखाऊंगा इसे में पाद चार का कंडेंसर नहीं है लेकिन यह तीन पंदरा से भी चल जाती है कि इन पंदरा से ड़ाई से इस में है और वह निला है और दो तीन वाइट और लेग इस प्रिखते हैं कि सबसे पहले हम इसका करण चेक कर रहे हैं करण को नहीं आ रहा है करण नहीं आ रहा है अब चलू करके देखने हैं इसको यह लोड दे रही है अभी सेम थोड़ा सा फ्री करें है थोड़ा सा धिला कर देते हैं कि आपकी जाए टाइट चल रही मोटर इसमें ठाई कर इसमें चार अकने चल रहेगा वेगे ने इसमें चल जाईए यह आप देख सकते हैं कि मोटर चल चुकी है आपको दिखाने के लिए इसमें में लगा देता हूं ताकि आप बड़ी आसानी से देख सकें कि मोटर चाल रही सकती है इसमें निलावाल और यह ब्लेक वायर यह हाथ से इसलिए घुमाना पट रही क्योंकि कंडेंसर विख है इस वैसे हाथ से घुमाना पट रही इसको अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए ठेंक्यों और विखर यब। वोर यह दोमाना पाते ही सब्सक्राइब किजए बाइब कर दो सेetter के लिए हम Kpri रही सब्सक्राइब कर दो कलो सबस्क्राइब कि आर भी